उत्तर प्रदेश के श्रम और सेवायोजन विभाग के अध्यक्ष रघुराज सिंह अक्सर अपने बयानों को लेकर विवादों में घिरते नजर आते हैं। पहले एएमयू छात्रों को जिंदा गाड़ देने की बात करने वाले मंत्री जी अब एक बार फिर अपने बयान को लेकर चर्चा में हैं। रघुराज सिंह ने केंद्र सरकार से बुर्का बैन करने की मांग कर डाली है। मंत्री जी का मानना है कि बुर्के की आड़ में देश में आतंकवाद को बढ़ावा मिल रहा है। उन्होंने श्रीलंका का उदाहरण देते हुए भारत सरकार से बुर्का बैन करने की मांग की है। यूपी सरकार के मंत्री ने की बुर्का बैन करने की मांग। बुर्के की आड़ में पनप रहा आतंकवाद, रघुराज सिंह का यह कहना है। बुर्के के बैन से लगेगी आतंकवाद पर लगाम। रघुराज सिंह के बयान से सियासत में फिर बुर्का।
मैं मैंने बुरके की बैन इसलिए किया है क्योंकि इसमें आतंकवादी घुसते हैं। जैसे श्रीलंका में बंद है, चाइना में बंद है, जापान में बंद है, अमेरिका में बंद है, ऐसे तमाम कंट्री हैं विश्व के 207 कंट्रियों के नाम मैं आपको गिनाऊंगा, जिसमें केवल मुस्लिम कंट्री छोड़ के बाकी सब कंट्रियों में लगभग बैन है। इसलिए भारत में भी आतंकवाद को समाप्त करने के लिए ये बुर्का समाप्त करना पड़ेगा, ऐसी मेरी भारत सरकार से मांग है।
मैं तो बहुत पहले से कहूँ, आप लोगों ने चला भी था, बुरखा तो अनार्किस्ट लोगों का काम है और बुरखा ये तो महिलाओं का <clears throat> एक उत्पीड़न है। बुरखा कभी भी किसी लॉ के हिसाब से या शरीयत के हिसाब से नहीं है। बुरखा तो लो, महिलाओं पे पाबंदी और उस बुरखे की आड़ में जितने गलत काम आ रहे हो रहे हैं आप भी जानते हैं, संविधान खतरे में है और आतंकवाद का एक प्राय बनता जा रहा है ये बुरखा। बुरखा तो हंड्रेड परसेंट बंद होना ही चाहिए।